Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये एनाटॉमी physiology से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह है। आज की सेशन में कंकाल तंत्र से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं एंड बीस एम सी की क्वेश्चंस हैं। आप किसी भी Physical Education कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर डेली बेसिस विजिट कीजिए और डेली बेसिस प्रैक्टिस कीजिए, वो भी बिल्कुल फ्री में। और इस समय मैं यूथ कंपटीशन से प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन पे चलते हैं और एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा। मैं बीस बीस क्वेश्चंस का या पच्चीस क्वेश्चंस का ही बना रही हूँ, छोटा वीडियो जिसे आपको बोरिंग महसूस ना हो। तो क्वेश्चन नंबर वन है, कौन सी हड्डी पैर का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, सबसे पहले आप जान लीजिए कि जो हमारा कंकाल तंत्र है वो दो चीज़ों से बना होता है, अस्थि उपास्थि, दो भागों में बांटा गया है। कंकाल तंत्र को दो भागों में बांटा गया है, बाह्य कंकाल, अंतः कंकाल। बाह्य कंकाल में जैसे हमारा नाखून हो गया, बाल हो गया, केराटिन प्रोटीन से बने होते हैं। नाखून और बाल किससे बने होते हैं? केराटिन प्रोटीन से। अंतः कंकाल में हमारा आ जाता है अस्थि और उपास्थि। अंतः कंकाल में जिसमें आपका अस्थियों में आपका हो जाएगा एक्सियल कंकाल, जो आपका अस्सी होती है, जिसमें हमारा कपाल यानी कि जो स्कल हड्डी होती हैं उनतीस होती हैं, जैसे कि खोपड़ी यानी क्रेनियल में आठ, चेहरा में फेशियल में चौदह, कान में छः, हायड बोन एक कंठ का उनतीस, एंड जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम होता है मेरुदंड में छब्बीस या तैंतीस, वयस्कों में छब्बीस और बच्चों में तैंतीस। और पसलियाँ जो होती हैं वो दोनों तरफ स्टर्नम के बारह बारह यानी चौबीस होती हैं। एंड जो स्टर्नम होता है कुल मिलाकर के आपकी अस्सी हड्डियाँ होती हैं एक्सियल कंकाल में। और अपेंडिकुलर यानी अनुबंधी कंकाल में दो एक सौ छब्बीस हड्डियाँ होती हैं, जिसमें अपर लिम्ब में चौंसठ और लोअर लिम्ब में बासठ। अपर लिम्ब में चौंसठ जैसे कि एक हाथ में तीस और दूसरे हाथ में तीस, और दो आपका क्लेविकल हो गया हंसुली और दो स्केपुला, ठीक है, कुल चौंसठ हड्डियाँ। और पैरों में दोनों पैरों में तीस तीस साठ हो गया और दो आपके पेल्विक यानी कि हिप की हड्डी हो गई, ठीक है। इस प्रकार एक सौ छब्बीस और अस्सी हो गया दो सौ छः हड्डियाँ। हमारे जो हड्डी जो है कंपोजिशन ऑफ बोन जो होता है वो पच्चीस परसेंट पानी और पचहत्तर परसेंट सॉलिड मटेरियल कठोर पदार्थ से बना होता है। तो याद रखिएगा, अगर पूछेगा कि हड्डियों में कितने परसेंट पानी पाया जाता है तो पच्चीस परसेंट, पेशियों में कितना पाया जाता है तो पचहत्तर परसेंट। तो पच्चीस परसेंट पानी से बना होता है और पचहत्तर परसेंट सॉलिड मटेरियल कठोर पदार्थ से बना होता है हमारा हड्डी।
कठोर पदार्थ पचहत्तर परसेंट जो होता है सॉलिड मटेरियल, उसमें ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक पदार्थ होते हैं। ऑर्गेनिक जो कार्बनिक पदार्थ तीस परसेंट और इनऑर्गेनिक पैंतालीस परसेंट। ऑर्गेनिक जो कार्बनिक पदार्थ तीस परसेंट होते हैं उसमें प्रोटीन, मुख्यतः ऑसिन प्रोटीन, म्यूकोप्रोटीन, केरोटीन होता है। इसके कारण हड्डियों में फ्लैक्सिबिलिटी बनी रहती है। और अकार्बनिक पदार्थ में पैंतालीस परसेंट होता है, जैसे कैल्शियम और फास्फोरस सबसे ज़्यादा होता है। एंड उसके अलावा पोटेशियम, सोडियम और क्लोरीन अल्प मात्रा में होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ क्वेश्चन पर चलते हैं कि कौन सी हड्डी पैर का हिस्सा नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे पैर में बड़े अंगूठे की तरफ टीबिया हड्डी और छोटी उंगली की तरफ फिबुला हड्डी जाती है अंगूठी ओर से, और जो घुटने पर होता है पटेला हड्डी, ठीक है। तो एंड टार्सल्स बोन, हमारे जो फीमर हड्डी दो होती है, दो पटेला होता है, दो टिबिया होता है, दो फिबुला होता है, दोनों मिला करके। और जो हमारा टार्सस बोन होती हैं एड़िया एंकल का जो, वो आठ आठ होती है, एक एक पैर में सोलह सोलह हो गया। सॉरी दोस्तों, जो का, हाथ में कार्पल होती है आठ आठ होती है, जबकि पैर में जो टार्सल बोन होती है वो सात सात होती है, यानी चौदह हो गया। और मेटा टार्सल जो है वो पाँच पाँच होती हैं, और फ्लेंजियस जो उंगलियां होती हैं वो चौदह चौदह होती हैं, अट्ठाईस, कुल मिलाकर के तीस तीस दोनों में होती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पटेला, फीमर, फिबुला, ये तीनों पैर की हड्डी है, बट आपका ह्यूमरस जो है हाथ की हड्डी है, ठीक है। तो ह्यूमरस ऊपरी बाह में पाया जाता है, जो एक एक दोनों हाथों में कुल कुल दो होती है। और रेडियस जो है छोटी उंगली की तरफ हाथ की, और अल्ना, सॉरी दोस्तों, रेडियस जो है अंगूठे की ओर से जाती है हाथ की, और अल्ना जो है छोटी उंगली की ओर से जाती है हाथ में। कार्पस जो कलाई होता है हाथ की, उसमें आठ आठ हड्डियाँ कुल सोलह, मेटाकार्पल जो हथेलियाँ होती है पाँच पाँच हड्डियाँ कुल दस, एंड फ्लेंजियल जो उंगलियाँ होती हैं वो चौदह चौदह दोनों में कुल अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर टू है, हड्डियों की कोमलता को कहते हैं, softening of bone is called. तो हड्डियों की कोमलता को कहा जाता है ऑस्टियोमलेशिया। क्या कहा जाता है? हड्डियों की कोमलता को ऑस्टियोमलेशिया कहा जाता है। यह एक बीमारी है कैल्शियम की कमी से या विटामिन डी की कमी से, जो हड्डियों को कमज़ोर कर देती है, उन्हें अधिक आसानी से तोड़ने के कारण बन सकती है। तो दोस्तों जैसा कि आप कह सकते हैं जो ऑस्टियोमलेशिया होती है विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। विटामिन डी को anti rachitic vitamin, natural vitamin, kidney hormone आदि नामों से जाना जाता है। विटामिन डी में दो प्रमुख होते हैं, विटामिन डी टू और D three. Vitamin D two को अर्गोकैल्सीफेरॉल और विटामिन डी थ्री को कोलेकैल्सीफेरॉल कहते हैं। डी टू को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं, जिसकी कमी से टिटेनिया अस्थियों में ऐंठन हो जाता है। विटामिन डी थ्री को कोलेकैल्सीफेरॉल कहते हैं, जिसकी कमी से जो सूर्य की सीधी किरणों से प्राप्त होता है डी थ्री, याद रखिएगा। और कोलेकैल्सीफेरॉल जो है डी थ्री जो है उसकी कमी से बच्चों में रिकेट्स यानी सूखा रोग, सुखंडी, हस्या अस्थियाँ टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। एंड वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस और टाइप टू डायबिटीज हो जाता है कोलेकैल्सीफेरॉल यानी विटामिन डी थ्री की कमी से। वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया जो मृदुलास्थि जिसे कहते हैं, अस्थियों की कोमलता कहते हैं, जिसे पसलियाँ, कुल्हे, जबड़े अधिक प्रभावित होती हैं। ऑस्टियोपोरोसिस जो होता है अस्थियों में कैल्शियम और प्रोटीन की कमी और पतली द्रव्यमान कम बार बार टूटने वाली हो जाती हैं। टाइप टू डायबिटीज जो होता है सूर्य की सीधी किरणों से प्राप्त होती है। कोलेकैल्सीफेरॉल बनता है डी थ्री जो इंसुलिन को क्रियाशील बनाता है और मधुमेह बीमारी से बचाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्न में से कौन सी साइनोथ्रोसिस ज्वाइंट की विशेषता है? Which of the following are the synarthrosis characteristics of synarthrosis joint? जैसा कि आप जानते हैं जो हमारी ज्वाइंट होती है तीन प्रकार की होती है, अचल संधि, अर्धचल संधि और चल संधि। तो जैसे आपको बताया हूँ मैं कि डी ए एस मैंने एक ट्रिक बताया हुआ था आपको, तो चल संधि, अचल संधि और अर्धचल संधि, ठीक है। डी से हो गया डायर्थ्रोसिस जिसे चल संधि को कहते हैं, ए से एम्फियार्थ्रोसिस अचल संधि को कहते हैं, एस से साइनोथ्रोसिस जो, सॉरी दोस्तों यहाँ पे मैं कैसे कैसे गलती कर दे रही हूँ, आप लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है, इसके लिए सॉरी, ठीक है। यहाँ पे आपका डी ए एस डास चल, फिर अर्धचल, तब चल, अचल, ठीक है। तो डायर्थ्रोसिस मतलब चल संधि, एम्फियार्थ्रोसिस मतलब अर्धचल संधि और साइनोथ्रोसिस मतलब अचल संधि, ठीक है। डास, D A S, diarthrosis, amphiarthrosis, synarthrosis, यानी कि चल संधि, अर्धचल संधि, अचल संधि, याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या पूछा है, साइनोथ्रोसिस मतलब अचल संधि जो की विशेषता पूछ रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अचल संधि को हम fix joint, fibrous joint, synarthrosis joint, immovable joint कहते हैं, जबकि अर्धचल संधि को हम simply movable joint, cartilaginous joint, amphiarthrosis joint आदि नामों से जानते हैं। जबकि चल संधि को हम डायर्थ्रोसिस, free movable joint, synovial joint आदि नामों से जानते हैं। तो यहाँ पे साइनोथ्रोसिस यानी अचल संधि के बारे में पूछा है। तो अचल संधि में कोई गति नहीं होती है, जैसे हमारे खोपड़ी का जोड़ और दांतों का जोड़, ये सभी आपका अचल संधि में आते हैं। खोपड़ी के जोड़ को सूचर कहते हैं। तो इसके हम क्या कहते हैं, fibres joint, fix joint, synarthrosis, immovable joint. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका कार्टिलेजियस ज्वाइंट है, ये हम अर्धचल संधि को कहते हैं, जिसे एम्फियार्थ्रोसिस कहा जाता है। तो ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे फाइबर्स ज्वाइंट चल संधि, अचल संधि को कहते हैं, राइट हो जाएगा बी। वे लिगामेंट्स प्रकार की होती हैं, ये भी राइट हो जाएगा। उनमें ज्वाइंट्स कैप्सूल होते हैं, यानी कि फिक्स ज्वाइंट होता है, ये भी राइट है। तो बी सी डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो B C D option number B यहाँ पे राइट आंसर होगा। जैसा कि अचल संधि में आपका सूचर ज्वाइंट, खोपड़ी का जोड़ एंड सिंडमोसिस लंबे फाइबर तंतु, anterior tibia fibula joint and gomphosis peg and socket joint दांतों के जोड़ को कहते हैं एंड सैक्रोइलियक जोड़ जब सैक्रम हड्डी का बाहरी भाग इलियक हड्डी से जुड़ा होता है, कुल्हे में स्थित, इसको कहा जाता है। ये सभी अचल संधि में आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, मानव शरीर की अस्थियां किस आधार पर वर्गीकृत की जाती हैं? तो आप सबको पता है कि मानव शरीर की जो अस्थियां हैं वो परिमाण और आकार के आधार पर वर्गीकरण किया गया है, जो पांच भागों में बांटा गया है: long bone, short bone, flat bone, irregular bone, sesamoid bone. Long bone जो humerus, radius, ulna, femur and tibia fibula हाथों पैरों में पाई जाती है, लंबी लंबी हड्डियाँ जो शरीर में लीवर का काम करती हैं और इसके बीच में खोखला भाग होता है जिसे हेवेसियन नाल कहते हैं, जिसमें अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो का निर्माण होता है, जिससे रक्त का निर्माण होता है। एंड दूसरा होता है शॉर्ट बोन जो कलाई और कार्पस और टार्सस टखने में पाई जाती हैं, इस संबंधित अंगों को ताकत प्रदान करती हैं। एंड तीसरा होता है फ्लैट बोन जो आपको जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है वहाँ पे होती है, जैसे कपाल, पसलियाँ, स्केपुला। चौथा होता है इरेगुलर बोन जिसमें बहुत कम गति होती है, चेहरे की कुछ हड्डी और रीढ़ की हड्डियाँ। पांचवा होता है सीसामॉइड बोन जो कंडरा में विकसित यानी जोड़ों के आसपास विकसित होती है, जैसे कि हमारा पटेला हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ऑसिपिटल बोन कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जैसा कि आप ये खोपड़ी में स्थित है, यानी कि स्कल, यहाँ पे स्कल नहीं होना चाहिए, क्रेनियल होना चाहिए, ठीक है।
तो आपकी खोपड़ी में स्थित है ऑसिपिटल बोन। जैसे कि कपाल यानी कि स्कल में कुल उनतीस हड्डियाँ होती हैं, जिसमें खोपड़ी यानी क्रेनियल में आठ, फेशियल यानी चेहरा में चौदह, कान में छः, दोनों तरफ तीन तीन, और कंठ में एक हायर बोन होता है एक, कुल मिलाकर के उनतीस। यहाँ क्रेनियल यानी खोपड़ी में आठ हड्डियाँ होती हैं, जिसमें सामने एक फ्रंटल होता है, बगल में दो पेरिटल यानी जिसे हिंदी में पार्श्विक कहते हैं, और फिर दोनों कानों के पास टेम्पोरल दो होता है, फिर ऑसिपिटल पीछे की हड्डी होती है, स्थे स्फेनॉइड क्रेनियल के फर्श का भाग बनाता है, इथोमॉइड झरझरास्थि जिसे कहते हैं, जो नाक के ऊपरी छत का बनाती है, क्रेनियल के फर्श के ऊपरी भाग। तो ये है आठ हड्डियाँ जो खोपड़ी यानी क्रेनियल में पाई जाती हैं, और यह लंबॉइड सूचर के रूप में पेरिटल हड्डी से जुड़ी रहती हैं। जैसे कि खोपड़ी की हड्डी को सूचर कहा जाता है, अचल संधि के अंतर्गत आता है। तो तीन प्रकार के सूचर होते हैं, सैजिटल सूचर, क्रोनल सूचर और लैम्बॉइड सूचर। जो सैजिटल सूचर होता है वो पैराइटल हड्डी का जोड़ होता है, जो सबसे बड़ा जोड़ होता है। और जो क्रोनल सूचर होता है फ्रंटल हड्डी का जोड़ होता है, जहाँ से पैराइटल हड्डी से जुड़ा रहता है। तीसरा होता है लैम्बॉइड सूचर, जो पैराइटल हड्डी से जहाँ से ऑसिपिटल हड्डी जुड़ी रहती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ऑस्टियोलॉजी का अध्ययन है। तो ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? अस्थि के अध्ययन को हम ऑस्टियोलॉजी कहते हैं, मांसपेशी के अध्ययन को मायोलॉजी, जोड़ के अध्ययन को ऑर्थोलॉजी एंड न्यूरोलॉजी आपका तंत्रिका के अध्ययन को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पेराइटल अस्थि कहाँ स्थित है? तो दोस्तों पेराइटल अस्थि जो होती है ये भी आपका खोपड़ी में स्थित है, अभी जस्ट बताए हूँ। क्वेश्चन नंबर एट है, फ्यूजीफॉर्म शब्द किससे संबंधित है? The term fusiform is related. तो ये दोस्तों कंकाल मांसपेशी अस्थि पेशी यानी कि कार्डियक अस्थि पेशी यानी कि बोन मसल्स स्केलेटल मसल्स से संबंधित है, क्योंकि इस प्रकार की पेशियों में तंतु अपने लंबे अक्ष के समानांतर होती हैं। जैसे कि आपका स्ट्रक्चर क्लासिफिकेशन ऑफ मसल्स के आधार पर पेशियों को जो है पांच भागों में बांटा गया है। पहला आपका बेलन आकार यानी फ्यूसीफॉर्म या स्पिंडल फॉर्म, ठीक है, तो ये आपका दूसरा पेनी फॉर्म या फेदर लाइक, तीसरा ट्रांगी ट्रायंगुलर फॉर्म या फर्न शेप, चौथा लॉन्गिट्यूडनल रिबन के आकार की, पांचवा क्वाड्रिलेटरल। इसके बारे में मैंने अच्छे से बताया हुआ है।
थ्योरी सेशन में जाके देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्टर्नम हड्डी स्थित है। तो दोस्तों जो वक्ष में होती है, छाती में, ठीक है, इन द चेस्ट, ये आपका स्टर्नल हड्डी होता है, ऊपर वाला भाग मोटा होता है, ठीक है। इसके तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लैडियोलस एंड जीफाइड। जो ऊपर वाला भाग होता है मैनुब्रियम, वो चौड़ा होता है, दोनों हंसुली जो है यानी कि क्ले कलकेनम हड्डी जाकर के कंधों से जुड़ा रहता है, ठीक है। एंड जो दूसरा वाला भाग है, बीच वाला ग्लेडियोलस, इसमें सात जोड़ी पसलियाँ जुड़ी रहती हैं दोनों तरफ। एंड तीसरा जो जीफॉइड होता है, उसके नीचे जो स्वतंत्र भाग होता है उपास्थि का बना होता है, इसके नीचे हमारा लीवर एंड अमाशय, पित्ताशय और तिल्ली सुरक्षित रहती है। क्वेश्चन नंबर दस है, स्केपुला अस्थि स्थित है। कंधे की जो हड्डी होती है स्केपुला, वो होती है upper back, in the upper back यानी ऊपरी पीठ में, अपर बैक यानी ऊपरी पीठ में स्थित होती है। और ये जो स्केपुला अंश मेखला का निर्माण करती है, जो पेक्टोरल गर्डल की एक अस्थि होती है, यह एक चौड़ी त्रिकोणाकार अस्थि है जिसका एक सिरा ह्यूमरस के शीर्ष भाग से जुड़ा होता है या पीठ के ऊपरी भाग में स्थित होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कूल्हे का जोड़ वर्गीकृत है, hip joint is classified as. तो hip joint and shoulder joint, ये दोनों ज्वाइंट जो है किसी भी तल और किसी भी दिशा में गति कर सकती है। इससे इन सबको रखा गया है कंदुक खलिका संधि यानी ball and socket joint, ball and socket joint. इसमें हड्डी का एक गोल सिरा दूसरी हड्डी के कप के आकार के सिरे में फंसा रहता है, सभी दिशाओं में गति करती है। मल्टी एक्सियल ज्वाइंट होता है, जैसे shoulder joint and hip joint. Question number बारह है, निम्न में से कब्जा संधि कौन है? Which are the following an example of hinge joint. तो हिंज ज्वाइंट जो एक तरफ गति, एक ही तल में गति होती है, जैसे एक ही दिशा में, जैसे दरवाज़ा जो है एक ही दिशा में घूम सकता है, तो इसमें आपका नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ आता है। तो यहाँ पे आपका घुट टखना जो है आपका हो जाएगा हिंज ज्वाइंट।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, शोल्डर गर्डल में हड्डियां होती हैं। Shoulder girdle consists of bone. तो शोल्डर गर्डल में हड्डियां कौन सी होती हैं? जो स्टर्नम से ऊपरी भाग से निकल के जाती हैं स्क्लेविकल, और जो हड आपकी कंधे की हड्डी होती है स्केपुला, ठीक है। तो क्लेविकल और स्केपुला यहाँ पे राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, दो पार्श्विक हड्डियों के बीच के जोड़ को क्या कहा जाता है? पार्श्विक यानी कि पेराइटल जोड़, पेराइटल अस्थि जो आपके खोपड़ी में क्रेनियल बोन होती है, दोनों तरफ पाई जाती है मस्तिष्क के। तो पेराइटल हड्डी के जोड़ को हम क्या कहते हैं? तो पेराइटल हड्डी के जोड़ को हम सेजिटल सूचर कहते हैं। Sagittal suture, option number C आपका राइट आंसर होगा। जैसे कि जो खोपड़ी का जोड़ होता है उसको हम अचल संधि यानी सूचर के सूचर बोलते हैं। इसमें तीन प्रकार के सूचर होते हैं, सेजिटल सूचर, क्रोनल सूचर और लैम्बॉइड सूचर। जो पेराइटल हड्डी का जोड़ होता है उसे हम सेजिटल सूचर कहते हैं, जो सबसे बड़ा सूचर होता है। दूसरा होता है क्रोनल सूचर, जो फ्रंटल हड्डी का जोड़ होता है, जहाँ से पेराइटल हड्डी से जुड़ा रहता है। तीसरा होता है लैम्बॉइड सूचर, जो पेराइटल हड्डी से जहाँ से ऑसिपिटल हड्डी जुड़ी रहती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इथामॉइड हड्डी स्थित है, संबंधित है। तो ये खोपड़ी में पाई जाती है दोस्तों, जो आपके नाक के फर्श का निर्माण करती है, छत का। तो यहाँ पे खोपड़ी नहीं दिया है तो आपके नाक हो जाएगा, ठीक है। तो क्रेनियल के फर्श के ऊपरी अगले भाग के साथ ही दीवार तथा नाक के छत का बन, छत को बनाती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, यहाँ पे आपको ध्यान से मिलाना है। अभी मैं जस्ट बताई हूँ कि डी ए एस चल संधि, अर्धचल संधि और अचल संधि। डायथ्रोसिस को चल संधि, एम्फियार्थ्रोसिस को अर्धचल संधि, साइनोथ्रोसिस को अचल संधि कहते हैं। तो यहाँ पे एक एक चीज़ को हम मिलाते हैं। सिंडेमोसिस, ये क्या है? सिंडेमोसिस। सिंडेमोसिस जो होता है वो लंबे फाइबर तंतु का ज्वाइंट होता है, जैसे एंटीरियर टिबिया फिबुला ज्वाइंट, यह चल संधि के पास होते हुए भी अचल संधि है, कोई गति नहीं करता है, इसलिए इसको अचल संधि के अंतर्गत रखा गया है, जिसको सिंडोमो सिंडेमोसिस लंबे फाइबर तंतु कहते हैं। तो ये आपका अचल संधि हो जाएगा, ठीक है। ए का वन ही होगा अचल संधि। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा ऐसे करके बता देती हूँ, ए बी सी डी, तो ए का वन हो जाएगा। फिर आपका बी है गोम्फोसिस। गोम्फोसिस जो है जिसे हम पेग एंड सॉकेट ज्वाइंट कहते हैं, दांतों का जोड़, जो अचल संधि के अंतर्गत आता है। तो अचल संधि को और किस नाम से जानते हैं, साइनोथ्रोसिस। तो साइनोथ्रोसिस आपको कहाँ दिख रहा है, तो बी का फोर हो जाएगा, साइनोथ्रोसिस बी का फोर। एंड सी है आपका सिंक्रोडोसिस। सिंक्रोडोसिस जो होता है वो जोड़ों के मध्य हाइलाइन कार्टिलेजियस नीले रंग के मजबूत व लचीले होते हैं। ये जो पसलियों का जोड़ स्टर्नम के साथ जुड़ी रहती हैं वो आपका होता है, तो पसलियों का जोड़ सिंक्रोडोसिस कहलाता है, जो अर्धचल संधि के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे सिंक्रोडोसिस सी का थ्री हो जाएगा, हल्की चल संधि यानी अर्धचल संधि, तो यहाँ पे सी का थ्री हो जाएगा। फोर है सिम्फेसिस। सिम्फेसिस जो दो हड्डियों के मध्य फाइबर कार्टिलेजियस गद्दे के रूप में पाए जाते हैं, वहाँ पर स्थित जहाँ पर ताकत की आवश्यकता होती है। इसके अंतर्गत इंटरवर्टिब्रल ज्वाइंट यानी कि रीढ़ की हड्डी का जोड़ और प्यूबिक सिम्फेसिस यानी टेल बोन के पास का जोड़ जो कुल्हे का सबसे निचला हिस्सा बनाती है वो आता है। तो ये आपका अर्धचल संधि के अंतर्गत आएगा। अर्धचल संधि को हम एम्फियार्थ्रोसिस भी कहते हैं, इसलिए डी का टू हो जाएगा, डी का टू। इस प्रकार आपका क्या बन जाएगा, one four three two, one four three two, one four three two. तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी कोई भी आंसर सही नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे डी आपका सही कर लीजिए, यहाँ पे थ्री कर लीजिए, यहाँ पे टू, ठीक है। One four three two option number D यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, वन फोर थ्री टू, ठीक है। वन फोर, सॉरी दोस्तों यहाँ पे बी का क्या हुआ है, गोम्फो से वन फोर थ्री टू आपका डी ही राइट होगा, ठीक है, डी राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि ग्लाइडिंग संधियाँ जो जिनमें केवल हल्की ग्लाइडिंग, हल्की हल्की गति होती है, घटित होती है, किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों ये जो इरेगुलर संधि होती है, जो हमारे चेहरे और रीढ़ की संधि और प्लेन संधि, आपका वन और थ्री राइट आंसर हो जाएगा। एंड क्वेश्चन नंबर अठारह है, स्टेटमेंट्स बेस पे है कि फेसिया की तुलना में टेंडन और अस्थिबंध यानी लिगामेंट में कम लचीलापन होता है। फेसिया में एकल मांसपेशी, फेसिया फाइबर और फेसिकुली की जिल्दी शामिल होती है, बात सही है। तर्क आर है कि टेंडन्स और अस्थिबंध यानी लिगामेंट में फेसिया की तुलना में अधिक कोलेजन होता है। ठीक है, फेसिया की तुलना में लचीलापन कम होता है, बट कोलेजन उसकी तुलना में ज़्यादा होता है, जो कि कम लचीला होता है। तो ये आप दोनों सही हैं, ठीक है, और व्याख्या भी सही कर रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सा कान की अस्थियां हैं? कान की तीन अस्थियां हैं दोनों तरफ, तो एक तरफ तीन और दूसरे तरफ तीन, यानी कुल छः। तो नाम क्या है? मैं एम आई एस, इसका ट्रिक याद कर लीजिए, M I S miss, M से मैलिस, आई से इनिकस, एस से स्टेपस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेपस और इनिकस, ये आपका ए और बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर बीस है, मानव शरीर में वक्षीय कशेरुका कितनी होती हैं? How many thoracic vertebra are there in the human body? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं वर्टिब्रा कॉलम मेरुदंड में कुल छब्बीस कशेरुका होती हैं, वयस्कों में छब्बीस और बच्चों में तैंतीस, यानी कुल तैंतीस होती हैं। तो यहाँ पे बात करें कि इसमें पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें सर्वाइकल यानी गर्दन का जो कशेरुका होता है उस सात कशेरुका होता है, जिसमें से पहले को एटलस कहते हैं और दूसरे को एक्सिस कहते हैं, पूछा जाता है। दूसरा भाग है थोरेसिक यानी वक्ष वाला, जिसमें बारह कशेरुका पाई जाती हैं। और तीसरा है लंबर यानी कमर वाला भाग, जिसमें पांच कशेरुका पाई जाती हैं। चौथा है सेक्रल, जो पांच पाई जाती हैं, जो बड़ी होने पर पांचों मिलकर एक हो जाती हैं। और छठ पांचवा है आपका कॉक्सीजियल, जो चार पाई जाती है, जो अंतिम वाला पूंछ बनाता है, रीढ़ की हड्डी का अंतिम भाग कॉक्सीजियल, जो चार कशेरुका होती हैं, जो वयस्क होने पर बड़े होने पर चारों मिलकर एक हो जाती हैं। इस प्रकार तैंतीस से छब्बीस बचता है। या फिर थोरेसिक वक्षीय कशेरुका पूछा है तो बारह आपका राइट आंसर हो जाएगा।
मेरुदंड जो जिसकी लंबाई जो है साठ से सत्तर सेंटीमीटर लंबा हो जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बीस एम सी की क्वेश्चंस skeletal system यानी कंकाल तंत्र से। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चंस पे कोई डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।